आज मैं बनाने जा रही हूँ schezwan chutney, जिसे मोमोज़ के साथ भी खाया जाता है। और पैकेट बंद चटनी का आपने स्वाद तो बहुत लिया होगा, लेकिन ये बनानी नहीं आती है। तो मेरे चैनल पर आप पहली बार देखेंगे schezwan chutney बिल्कुल मार्केट जैसी कैसी बनाई जाती है, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रिचा और मेरे चैनल richa kitchen point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे मैं इतना कहना चाहती हूँ कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, साथ में अपने सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लो ताकि मेरी वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो चटनी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, जिसको मैं कट कर लूँगी। इसको आपको रफली कट करना है, इस तरीके से आप बीच में से पार्ट कीजिए और इसका डंठल ज़रूर निकाल दीजिए। कैसे भी शेप में आप काट सकते हैं, क्योंकि हमें इसको बाद में ग्राइंड ही करना है, इसीलिए छोटे-छोटे पीसेस में आप कट कर लीजिए टमाटर को। ये चटनी वाकई में आपने कभी नहीं बनाई होगी, खाई तो बहुत होगी लेकिन ये बनानी नहीं आती है, इसलिए मैंने ये शेयर की है रेसिपी। तो यहाँ मैंने ली है लाल शिमला मिर्च, इसको भी हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे, इसका भी डंठल निकाल देंगे। अगर इसमें बीज हो तो आप बीज को भी निकाल कर अलग फेंक दीजिए। तो ये देखिए यहाँ शिमला मिर्च और दो टमाटर मैंने कट कर लिए हैं, इनको एक साइड में रख देते हैं। और इसके बाद मैं लूँगी एक कच्ची अमिया, जो कच्चे आम मार्केट में आ रहे हैं आजकल काफ़ी, तो इसका भी हम डंठल निकाल देंगे और इसका पील भी छील लेंगे अच्छे से, पीलर की सहायता से इसका छिलका उतार देंगे सारा। इस चटनी को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं महीनों तक, ये ख़राब नहीं होगी बिल्कुल भी। और जब आप खाना खाएंगे ना तो दो चार रोटी ज़्यादा ही खा लेंगे इस चटनी के साथ खाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस अमिया को भी हम कट कर लेंगे, थोड़ा सावधानी से करें क्योंकि बीच में गुठली भी होती है इसमें। तो साइड से आप सारा इसका पल्प निकाल लीजिए काट कर। तो अमिया आपको इतनी लेनी है जैसे आपके टमाटर हैं उसकी आधी क्वांटिटी में आपको अमिया लेनी है। तो इसके भी छोटे-छोटे पीसेस मैंने कर लिए हैं। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें सभी को हम इसमें डाल देंगे जो हमने अमिया काटी है और जो शिमला मिर्च और टमाटर। तो अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे।
तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लिया है मैंने इसको ग्राइंड करके। अब मैं आपको बता दी हूँ क्या करना है। तो यहाँ मैंने ये 10-12 लाल मिर्च ली है, जो सूखी हुई मिर्च आती है ना लाल, वो ले ली है और उनको आधे घंटे पहले ही थोड़े से पानी में भिगो कर रख दिया था, जिससे ये सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इनको भी डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छे से स्मूथ पेस्ट बन गया है कुछ इस तरीके से। तो अब हम इसको भी एक साइड में रख देते हैं और यहाँ मैं ले रही हूँ एक पैन, जिसमें मैं डाल रही हूँ चार या पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल। अब इसे हम अच्छे से पकाएंगे। तो हाई फ्लेम पर आप इस तेल को अच्छे से पका लीजिए जब तक कि धुआं ना आने लगे तब तक आप इसे पकाते रहिए और जैसे ये पक जाए आप गैस को ऑफ कर दीजिए। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, नॉर्मल टेम्परेचर पर ले आएंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है। इसमें हम कोई से भी मसाले डालेंगे तो वो क्या होगा, जल जाएंगे। तो इसीलिए थोड़ा सा ठंडा करेंगे इसे। हल्का सा ठंडा होने के बाद जैसे इसके धुआं बंद हो जाएगा उसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और एक बड़ा चम्मच देगी मिर्च पाउडर और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको इसमें पेस्ट ही यूज़ करना है, अदरक और लहसुन अलग से ना डालें कट करके या ग्रेट करके। और इसके बाद जो हमने टमाटर अमिया का जो पेस्ट बनाया था ना, वो इसमें ऐड करना है। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद मीडियम फ्लेम पर हम इसे थोड़ी देर पकाएंगे, थोड़ा सा चला लेंगे ताकि जो हमने पेस्ट डाला था अदरक लहसुन का और जो ये पेस्ट डाला है टमाटर का, वो सब अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए अब हम मैं डाल रही हूँ यहाँ पर अजीनोमोटो दो तीन चुटकी। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना भी डालें। और यहाँ मैं डाल रही हूँ सफ़ेद नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये बॉयल हो गई है। इसके बाद मैं डाल दूंगी एक चम्मच टमाटो केचप। इससे फ्लेवर बिल्कुल मार्केट जैसा ही आएगा, बस इसे ज़्यादा ना डालें वरना ये मीठी मीठी सी हो जाएगी चटनी। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक मैगी का पाउच, जो मैं सॉरी मैगी के जो मसाले में पाउच निकलता है ना, वो ऐड करना है, मैगी का पाउच ऐड नहीं करना है। और अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। और गैस को ऑफ करने के बाद हम एक चम्मच डालेंगे इसमें विनेगर, वाइट विनेगर जो आता है वो इसमें एक चम्मच ऐड कर दीजिए। इससे क्या होगा, इसकी जो डेट है वो काफ़ी अच्छे से आगे तक बढ़ जाएगी, यानी कि ये ख़राब नहीं होगी चटनी, प्रिजर्व हो जाएगी अच्छे से। और यहाँ चटनी बिल्कुल रेडी है। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, साथ में वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना।